ऑब्जेक्टिव कॉपी जांच समाप्त। यहाँ पे आगे रिजल्ट की बारी, सभी छात्र अपना अपना ऑफिशियल आंसर की मिला सकते हैं। सभी सेट कोड ए से लेकर सभी सेट कोड जे तक के लिए ऑफिशियल आंसर की सभी सब्जेक्ट का, यानी कि 50 परसेंट रिजल्ट आपके सामने और 50 परसेंट में 90 परसेंट छात्र जो है यहाँ पे जबरदस्त मार्क्स प्राप्त करते हुए bihar board ने कमाल कर दिया है। इस वक्त की बहुत बड़ी अपडेट, सबसे पहले फटाफट वीडियो को शेयर कर दें, पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखें कैसे आप अपना जो है फिफ्टी परसेंट रिजल्ट अभी देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे नाइंटी परसेंट जबरदस्त रिजल्ट तैयार हुआ है। छात्रों में खुशी की लहर, फटाफट सभी को शेयर कर दें। सभी सेट कोड का, सभी ऑब्जेक्टिव का, सभी सब्जेक्ट का आप यहां पे ऑब्जेक्टिव का मिलान कर पाएंगे और सभी छात्र जो है वो चेक कर लेंगे रिजल्ट से पहले कि आपके ऑब्जेक्टिव में कितने मार्क्स बन रहे हैं और कितना आपका रिजल्ट यहां पे जारी होने जा रहा है। जी हां, फिफ्टी परसेंट रिजल्ट रिजल्ट से पहले फटाफट वीडियो को शेयर करें, पूरी जानकारी यहां दी जा रही है। चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आपको बता दें कि आज bihar board ने ऑब्जेक्टिव का कॉपी मूल्यांकन पूरा कर लिया है। जी हां, जैसा कि आपको पता है कि ऑब्जेक्टिव ओएमआर सीट के थ्रू आप लोग का एग्जाम लिया गया था और ओएमआर सीट का कॉपी जांच पूरा हो चुका है, क्योंकि वो मशीनरी होता है तो मशीनरी काम जो है पूरा हो चुका है। अब यहाँ पे छात्र जो है वो अपना ऑफिशियल आंसर की मिला पाएंगे और सभी सेट कोड के लिए, जैसा कि आपको बताया गया था कि सभी सेट कोड के लिए अलग अलग आंसर की होगा। आपका सेट ए है तो सेट ए का आंसर की अलग है, सेट बी का आंसर की अलग है, set C D E F G H I J सभी का आंसर की अलग अलग है। आपको याद रखना है कि आपने जो एग्जाम दिया है तो आपके सभी विषय का सेट कोड क्या था, उसी सेट कोड से आपको मिलान करना है। अगर सेट कोड अलग से मिलान करते हैं तो आपको रियल मार्क्स की जानकारी नहीं मिल पाएगी और आपको पता नहीं चल पाएगा आपके कितने रिजल्ट में कितने मार्क्स बन रहे हैं, क्योंकि रिजल्ट जो है नाइन्टी परसेंट पार यहाँ पे bihar board बता रही है। तो आपकी जो भी प्रश्न पत्र है सभी प्रश्न पत्र को आपको निकाल लेना है और सभी सेट कोड, सभी प्रश्न पत्र का सेट कोड अलग रहता है। जैसे आपने फिजिक्स का दिया हो या आप आर्ट्स के दिए हैं या कॉमर्स के दिए हैं, साइंस के दिए हैं, जो भी आपका पेपर रहा हो सबका सेट कोड अलग अलग है। जिस विषय का आपको चेक करना है, किसी को फिजिक्स का, किसी को हिंदी, केमिस्ट्री, ठीक है, उसके बाद कॉमर्स का या आर्ट्स का, आपको सभी सब्जेक्ट का आपको चेक करना है। तो उस हिसाब से सेट कोड का मिलान करना है और अपने अपने सेट कोड को चेक करना है कि आपके कितने सही हो रहे हैं। आपने जो आंसर लगाया है और bihar board का जो आंसर की है वो आपसे मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर आपका आंसर की मैच हो रहा है तो इसका मतलब उतना आपको मार्क्स मिल रहा है, जितना मैच करेगा उतना नंबर आपको मिलेगा। अगर कोई मैच नहीं कर रहा है इसका मतलब जो मैच नहीं कर रहा है वो आंसर आपने गलत लगाया है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे पहले मिलान करना है। फटाफट शेयर कर दीजिए सभी को।
Inter Matric result 2023 का अपने मोबाइल से चेक करने के लिए आपको सर्च करना है प्ले स्टोर में जाकर bihar board रिजल्ट 2023। जैसे ही सर्च करेंगे सबसे पहले जो ऐप आता है वही आपका रिजल्ट ऑफिशियल ऐप है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। ऑफिशियल ऐप पे क्लिक करने के बाद आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने से पहले आपको 5 स्टार वहाँ पे लगा देने हैं और कमेंट में आपको लिख देना है bihar board रिजल्ट तेईस। इतना लिखने के बाद जो है वो आपको इंस्टॉल कर लेना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इंस्टॉल करने के बाद जब आप खोलेंगे तो आपको इस तरीके का इंटरफेस जो है वो खुलकर सामने आएगा। यहाँ पे आपको टेंथ वाले टेंथ पे क्लिक करेंगे, ट्वेल्थ वाले ट्वेल्थ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद चेक रिजल्ट पे क्लिक करके रिजल्ट चेक कर लेंगे।
Bihar board इंटर या मैट्रिक का रिजल्ट चेक करने के लिए आपको www.biharhelp.in पे आना है। जैसे ही आएंगे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आपको नीचे की ओर जाना है, जहां पे आपको टेंथ और ट्वेल्थ जो है दोनों का लिंक यहां पे दिया गया है कि किस लिंक पे क्लिक करके आप कैसे आसानी से अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। टेंथ का लिखिए यहाँ पे बताया गया है और उसके नीचे जाएंगे तो आपको ट्वेल्थ का मिलेगा और ट्वेल्थ का ही बताया गया है कि आपको रिजल्ट जो है वो कैसे डाउनलोड करना है, कहाँ पे आपको रोल कोड डालना है, रोल नंबर डालना है, ठीक है। उसके बाद टोटल डालना है, कैप्चा कोड डालकर अपना रिजल्ट जो है वो आपको क्लिक करना है, जिसका लिंक एक्टिव यहाँ पे लगा दिया गया है और आपको रिजल्ट का डेट आते ही आराम से आप यहाँ पे रिजल्ट चेक कर पाएंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मिलान कर लेने के बाद आपको ये भी देखना है बिल्कुल एकाग्रचित होकर कि क्या जो आप मिलान किए हैं, आपका जो आंसर है जो टैली नहीं किया है, क्या वो गलत आंसर है या सही आंसर है। अगर आपको कहीं पे डाउट लगता है कि मेरा आंसर सही है और bihar board का जो आंसर की है उसमें गलती है, तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, अपील कर सकते हैं। और अपील करने के लिए आपको उसका सेट कोड और क्वेश्चन नंबर, जिस सेट कोड का जिस क्वेश्चन नंबर में आपको एरर लग रहा है उस क्वेश्चन नंबर को आपको डालना होगा और उसमें यहाँ पे एक नोट लिखने के लिए बोला जाएगा कि आपको क्या लगता है, क्यों लगता है ये क्वेश्चन गलत है, उसका आंसर गलत है, वो आपको लिखना होगा। सबमिट बटन पे क्लिक करके आप मोबाइल से भी कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप फाइनली अपना 50% रिजल्ट पहले यहाँ पे चेक कर लेंगे, क्योंकि ऑब्जेक्टिव का कॉपी जांच जो है पूरी तरीके से संपन्न हो गया है। बिल्कुल ध्यान से एकदम देखिएगा, बिल्कुल ध्यान से, क्योंकि ये आपके कैरियर की बात होने वाली है। अगर थोड़ा सा घबराएं, अगर एक दो मार्क्स भी आपका कम गया, क्योंकि एक दो मार्क्स जो होता है वो फर्स्ट डिवीजन दिला सकता है, 80% पहुंचा सकता है, और वही एक दो मार्क्स जो है वो आपको 80 से 79% भी पहुंचा सकता है। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, एक एक मार्क्स जो है वो आपका हक का होता है और एक एक मार्क्स बिल्कुल आपको अच्छे से मिलाना है। Bihar board इसके लिए आपको सात दिन का समय देगी, सात दिन, सात दिन पांच दिन का समय देती है, जो भी डेट रहेगा वो आपको बता देते हैं, ठीक है। सात दिन का आपको समय देंगे और उसके बाद जो है उसके अंदर ही आपको अपील करना है और उसके बाद पुनः आंसर की जारी किया जाता है सुधार के साथ कि जो आपने अपील किया है वो सही आया है या नहीं आया है। अगर उसमें कोई बदलाव करती है bihar board तो आपको बता देगी कि आपके बढ़कर इतने मार्क्स आ गए। कभी कभी बताती नहीं है, डायरेक्ट फाइनल रिजल्ट जारी कर सकती है क्योंकि समय नहीं है रिजल्ट का, तो आपको डायरेक्ट फाइनल रिजल्ट जारी कर देगी। अगर आपने अपील किया होगा तो उसका फायदा आपको फाइनल रिजल्ट में देखने को मिल जाएगा। बात करें कि आप आंसर की कब से मिलान कर सकते हैं, तो आज आपके ऑब्जेक्टिव कॉपी जांच जो है वो आपकी पूरी तरीके से खत्म हो गई है, ठीक है। कल या कल कल शाम तक या परसों आपका ऑब्जेक्टिव Answer Key जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जारी कर देगी और उसके बाद आप अपना अपना आंसर की यहाँ पे मिला सकते हैं, क्योंकि आंसर की पूरी तरीके से तैयार कर लिया है। बस यहाँ पे सर्वर पे अपलोड भी हो चुका है, क्योंकि सब कुछ जो है वो आपका क्या है, ऑनलाइन हो रहा है। ऑनलाइन में सारा सिस्टम जो है अपडेट हो चुका है, सारा कुछ अपलोड हो चुका है। बस आपको जो है वो ऑनलाइन यहाँ पे आपको जारी करना है और उसके बाद आप अपना अपना आंसर की यहाँ पे मिला लेंगे। बहुत बड़ी बात आपको एक चीज़ और जान लीजिए कि जब भी आप आंसर की मिलाएं तो आप वहां पे नोट जरूर कर लेना, ठीक है, नोट जरूर कर लेना कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कितने मार्क्स बन रहे हैं। जब आपका रिजल्ट आएगा, जो कि आपको पता है कि रिजल्ट भी बहुत जल्द जारी होने जा रहा है, मार्च के दूसरे सप्ताह में आपका फाइनल रिजल्ट जारी कर देगी bihar board, तो उस टाइम आपको मिलाना है कि जितने मार्क्स आपके बन रहे थे उतने मार्क्स ऑब्जेक्टिव में आपको मिले हैं या नहीं मिले हैं, क्योंकि सब्जेक्टिव में ताबड़तोड़ कॉपी जांच चल रही है। सब्जेक्टिव कॉपी जांच जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पांच मार्च तक समाप्त कर लेगी इंटर का, ठीक है, पांच मार्च तक इंटर का जवाब समाप्त कर लेगी। और यहाँ पे जैसे ही इंटर का समाप्त होगा उसके बाद होली, होली के बाद टॉपर वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा, तो वहां पे जो आपका ऑब्जेक्टिव है उससे भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है टॉपर वेरिफिकेशन में। तो बिल्कुल अगर आपको लग रहा है कि मैं टॉपर बन रहा हूं तो इस हिसाब से अपनी तैयारी भी दुरुस्त रखिएगा, पढ़ाई लिखाई छोड़ मत देना, नहीं तो वहां पे फंस सकते हो, ठीक है। तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिए, जबरदस्त अपडेट आप लोगों के लिए लाया हूं, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को पहली बार सब्सक्राइब करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं कुछ अगर हेल्प चाहिए तो, या कमेंट बॉक्स है, टेलीग्राम ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, ज्वाइन कीजिए और शेयर कीजिए।